राइफल कलब बरेली में दो दुबसी शूतिन प्रत्योग तक आईजन किया जा रहा है जिसकी शुरुवात आज आठ मार्च को हो गई कारकर्म की मुकातिती नगरायक निदी गुपता ने कहा कि पुर्सों की अदिकार वाले छेत्रों महिलाओं के लिए अपने पैर्श जमाना आसान काम नहीं होता है लेकिन आज सहर और जिले की तमाम महिलाओं ने इन चुलोतियों को जीता है बरसों से जिन छेत्रों में पुरसों का एक छेत्र राज रहा है आज उनी के मैदान में महिलाएं उनको टकर दे रही हैं और सपलता का पर्चम लहरा रही है पुछ वेपन को हाथ में लगाया एक ती सिक्स में मैंने दुबारा अचानक से एक तिन मेरे अज़्डन को जरू पड़ी कि चलो गन का लाइसंस ले लेते हैं तो उन्होंने मुझे बोला कि बई गन का लाइसंस लेना है और एक competition हो रहा है डारक्ट स्टेट बदाइए स्टेट competition हो रहा है तो मुझे बदाइए स्टेट competition में लेए और मैंने महा पे जाके इतने साल रेफन को भिना चुये कि वहीं मेरे से जो कुछ टीम गई नी थी उसके अतियारों से चलाया और मैंने पात मैद्लियों वहां पे जीते हुआ कि दो कि उो में लाद ले में वहां कर सकते हुआ है। इता है ओड द coach लांप ड्मानी उुलिए हुआ है हुआ है खे जांदे जुआ है जुआ है एंदे इन्युज एूंड य। आज महीला दिवस है महीला शशक्तिकरन और उनका स्वावलंभी होने का यह दिवस है इसको इसके लिए बहुत सब को चुपकामना है और यहां पर आज हम दोंगे राइफल क्लब पे जो हमारी शूटिंग में जिन्नोंने बरेली का नाम रोशन करा है उन सब बच्चीयों को सब महिलाओं को और हमारी जो ओलंपियन है अभाजी को उन सब को समानित करा तो यह गर्व का विशह है कि बरेली में भी ऐसी प्रतिभाएं हैं जो कि नाशनल लिवल पे ओलंपिक्स में खेल रही है तो यही एक इंस्पिरेशन का प्रतीग भी है कि उनके जैसे बरेली में और भी शूटर्स निकल के आया और बड़ेली का नाप वर्शन के लिए हमारा परिवार बहुत ही समाने परिवार था तो जब समाने की बात करते हैं तो सारा फोकस यह पढ़ाई पे चला जाता है तो माताओं को लगता है कि पढ़ करके बच्चे कुछ सशक्त बनेंगे उन पिर वो अपना राश्ता पुद चुनेंगे तो उसी एक सामाने परिवार से हुम है और माबाप का और पूरी सामली का जो सपोर्ट रहा है बहाई बहनों का जो सपोर्ट रहा है उसकी वज़े से आज हम आपे रहे हैं तो यही एक इंस्पिरेशन का रहता है कि को कबी आप राइट थोड़ राइट एनरजी को कल्टिवेट करें और लक्षे आपके कदम चुने का